गाइस, साल 1872 में एक ब्रिटिश केमिस्ट ने एक रिपोर्ट जारी की थी जिसमें ये घोषणा की गई थी कि समुद्र के पानी में gold यानी सोना एग्जिस्ट करता है और इसे एक्सट्रैक्ट यानी पानी से निकाला जा सकता है। उनकी इस खोज ने उस समय के कई वैज्ञानिकों और शोधकर्ताओं को सोने को समुद्र से निकालने के तरीके को ढूंढने के लिए प्रेरित किया था। हालांकि उस समय टेक्नोलॉजी इतनी बेहतर नहीं थी कि सोने को निकालने की प्रोसेस को सही तरीके से अपनाया जा सके। पर इन सबको छोड़िए, सबसे पहले तो सवाल ये था कि आखिर समुद्र में सोना कितनी मात्रा में मौजूद है और उसको किस तरह से नापा जा सकता है। तब से लेकर अब तक कई रिसर्चर्स ने समुद्र में मौजूद सोने की मात्रा को नापने के कई प्रयास किए, पर एग्जैक्ट मेजरमेंट बता पाना काफी मुश्किल काम था, क्योंकि सी वाटर में मौजूद gold काफी कम मात्रा में मौजूद है और अगर इसकी मात्रा की बात करें तो ये सोना पार्ट्स पर ट्रिलियन के कंसंट्रेशन में मौजूद है, यानी लगभग वाटर के एक ट्रिलियन मॉलिक्यूल में आपको gold का एक एटम मिल सकता है। सबसे पहले की स्टडीज में सोने की मात्रा वन पार्ट्स पर ट्रिलियन तक बताई गई थी, पर जैसे जैसे तकनीक सुधरती गई सटीक मात्रा का पता भी वैज्ञानिकों को लगने लगा और सबसे नई स्टडी में सोने की मात्रा लगभग 0.03 पार्ट्स पर ट्रिलियन नापी गई थी। हालांकि ये मात्रा में अंतर सी वाटर में मौजूद कई तरह के और धातुओं की वजह से होता है, पर वैज्ञानिक द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली सटीक टेक्निक से हमें gold की सी वाटर में मौजूद मात्रा का पता चलता है। इस टेक्निक को ICP-MS यानी inductivity coupled plasma mass spectrometry कहा जाता है, जो काफी संवेदनशील होती है और बेहद कम मात्रा में मौजूद मेटल को डिटेक्ट करने में सक्षम है। तो चलिए, ये तो बात हुई कि किस तरह से हम समुद्र में मौजूद सोने की मात्रा को नाप सकते हैं, पर अब बात ये करते हैं कि आखिर ये मात्रा है कितनी। तो नेशनल ओशन सर्विसेज के अनुसार पृथ्वी पर मौजूद समुद्र में लगभग 221 मिलियन क्यूबिक माइल्स पानी मौजूद है। ये क्यूबिक माइल्स वॉल्यूम को नापने की एक यूनिट है जो लगभग 4.17 into ten to the power twelve के बराबर होती है। अब वाटर यानी पानी का एक लीटर एक केजी के बराबर होता है, तो हम कह सकते हैं कि ओशन वाटर का वजन लगभग 1339 into ten to the power eighteen है। अब अगर वैज्ञानिक की माने तो पार्ट्स पर ट्रिलियन के आधार पर लगभग 1339 into ten to the power six kilogram सोना समुद्र में मौजूद है। और सबसे नई स्टडी की बात करें तो 0.03 पार्ट्स पर ट्रिलियन के आधार पर लगभग चालीस हजार टन सोना समुद्र में मौजूद है। और इस बात पर शक करना भी गलत नहीं होगा, क्योंकि समुद्र में आज भी बहुमूल्य धातुओं और उनके संबंधित चीजों की खोज वैज्ञानिक को मिलती ही रहती हैं।
और यहाँ पर एक बात और ध्यान देने वाली है कि मात्रा को नापने से पहले वाटर सैंपल की प्रोसेसिंग की जाती है, जिससे इसमें मौजूद अन्य धातुओं को हटाया जाता है ताकि सोने को काफ़ी सटीक मात्रा में नापा जा सके। अब अगर आप ये सोच रहे हैं कि यदि समुद्र में इतना सोना है तो हम इसे निकाल क्यों नहीं लेते, इसमें कई कारण हैं, जैसे कि समुद्र में मौजूद सोने को एक्सट्रैक्ट या निकालने की प्रोसेस जैसे कि माइनिंग वगैरह काफ़ी महंगी होती हैं, जो शायद समुद्र में मिलने वाले सोने से भी ज़्यादा महंगी साबित हों। इसके ऊपर से सोने को उसकी ओरिजिनल फॉर्म में निकालने के लिए भी काफ़ी प्रोसेसेस जैसे फिल्ट्रेशन आदि का उपयोग करना पड़ेगा, जो किफ़ायती साबित नहीं होता। गाइस, आपका इस बारे में क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और ऐसी ही अमेजिंग Facts के लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब करें।